असलाम लेकूं स्टोरेंस हम पढ़ रहे हैं फिजिक्स 11 का चैप्टर 1 जिसका आज फर्स्ट टॉपिक जो है डिसक्स किया जा रहा है याद इस एकुरेशी एंड प्रेसीजन स्टोर्ट्स जब हम मेजरमेंट लेते हैं किसी भी इंस्टूमेंट से आधर तैंज में जो से अ टो फीससे एक मैंबूमेंट लेते वां जो हमारे इसाथ ऐस में में से हंस किसी कर रहे थे कभी एक में हम रेडियस पाइंट कर रहे थे और अधार कर रहे थे तो जब हम इन्स्रूमेंट्स यूज करते हैं और उसे जो हमारे पास एक रिजल्ट आता है ठीक है तो उसमें हमारे पास यह जो दो है इन से स्टुडेंस हमें होना चाहिए और एक अच्छे क्वाल्टी डिजार्ट को अच्छीव करने के लिए हर स्टुडेंस चांबता होगा कि जो अगर वायर्स किसी स्क्रीव गीज से नाव रहा है ठीक है या फिर कोई स्लेंडर है ठीक है वो वादियर कैलिपर से उसका डायरेडियस हो है वह मालूम किया जा रहा है तो हर स्टुडेंस का गोल होता है कि वह एक क्वाल्टी ज़न जो है वह अचीव करें ताकि वह उसकी ग्रेक्ट वेलियों तक अप्रोच कर सके आप एक करता है का अचैना करता है जो मे करता है कि जो इंस्ट्रूमेंट उसको एक प्रेसाइज रिजल दे रहा है या फिर उसको एकुरेश रिजल दे रहा है जो उस अबजेक्ट को मेजर किया गया है किसी इंस्ट्रूमेंट से ठीक है तो आपने एक क्लास में देखा कि दो से तीन स्टूडेंट्स हो है वो एक एंस्ट्रूमें से दो तीन डीफ्रेंट एंस्टूमेंट से ले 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 फियर नीफ दो तीन डीफ्रेंटा वे इपने मेसर्मेंट कर रहे हैं ऑada किमेशोर पर से अनियोर करें बई तरह पहले से अब जाते हैं कि यह वो सकते हैं सेकेंड स्थूडेइंट की है ये कुरीर्ट हो सकती है सब्सक्राइब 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 करते हैं इसका मतलब किया है और प्रेशिजन जो है वह क्यों क्वालिटी अफ मेरमेंट अचीव करने के लिए इतनी इंपार्टिंस होती है ठीक है स्वेट पैरे जलते हैं एक पुरी इसी के पास एक पुरी इसी क्या है कहता है कि इस चीज़ की मेरमेंट है इस चीज़ की बात हो रही है आप हाव क्लोज दा मेर वायल एस तुदा टू एक्षेल वैल्यों भी कह सकते हूं यह नि मैं किसी मारकर की एक एक्षेल लेंग्ट जानता हूं सपोस किया 10.5 सिंटिमेटर लैट सपोस इसकी एक्षेल लेंग्ट है जो इसके उपर में थिरिंटी के लिए मुझे बताएगे यह डबने के उपर लेखी ने जब मैं इसको पर्तियस कर रहा था यह इसके उपर लेखी है तो य सब्सक्राइबर है सेमी मारकर जब मैं उनको किसी इंस्टूमेंट से लेंट को कौनगा कि मुझे आप मेजर करके दें के मैंड वैल्यों जो है जो जिस इंस्टूमेंट से मों मैंड करेंगे इसकी उनके पास क्या लेंग्ट आती है आइदर यह जो मेरे पास फ्रू वैल्य वैल्यू है जो एक्टल वैल्यू है इसके बहुत ज़रा करीब आती है जाए जो तो इंस्तूमेंट की बता सकेंगा कि वह इंस्तूमेंट जो है किरेशन के लिए क्या क्या करते हैं हम कहते हैं कि ले चम्हारे हूं कि एक सिद्टी indeed होए क्या अध्य मेर थे चेस ना र infect है अगार को finan cr k 나ohl कि अगरे हैं छत्जीन के या उइन के चिक्या कना की ऐसा हूं है क्या case है विद्टीर है कैसे एक तो मैंने अब 16 सक्या के कह बहुस्त हमारे पास जो मारकर है ठीक है यह मारकर इसकी एक्टर लेंग जो है स्पोर्ज के मैंने आप से कहा कि इसकी एक्टर लेंग जो है वो मेरे पास 10.5 cm है इस एक्टर लेते हैं यह हमें मार्ड होती है पहले से जिस इंस्ट्रॉमेंट को या जिस चीज को हम यूज करें उसके उपर मार्ड होती है तो हमने कहा कि इस मार्कर के उपर 10.5 cm करने पर लगा दो है कि इसकी एक्टर लेंग जो है वर 10.5 cm अब मुझे तीन स्टूडेंट्स वह मैर करके देते हैं ठीक है फर्स्ट स्टूडेंट्स जो है अली वह मैर कर रहे हैं सेकेंड वां आयां और आफां स्टूडेंट्स जब तीन स्टूडेंट्स ना इसको मैर किया तो मुझे कुछ त्री डिफ्रेंट वीडिंग्स अनों ने दी ता फास्ट वान इस इसको मेरे 10.3 cm इसको मेरे 11.5 cm इसको मेरे आर्मोस्ट 9.833 cm अब जानना यह है कि इन तीनों ने त्री डिफ्रेंट एंस्टूमेंट यूज़ कि त्री डिफ्रेंट एंस्टूमेंट से मुझे इस मार्कर की लेंग्ट जो है मैजर करके लिए ठीक है अब अगर आप देखो अलीग येगा रीडिंग्स को देखा जाए और मेरी एक्टर लाइक्टर मार्कर की डाइस 10.5 cm जब यह मैर करते हैं इस्टूमेंट से तो इनके पास ये जो वाल्यों है ये मेरे एक्टर वैल्यों के कितने क्लोज्ड है look at that 10.3 cm is too close to 10.5 cm अगर इस तीश को देखा जाए आयान के गरेंश को देखा जाए 11.5 cm is too far from 10.5 cm it's not closed similarly 9.833 cm also not close to this actual length so मैं कहा कह सबता हूं कि जो अली की रिविंज है इनकी जो मेरे मेरे मेंड है ये एक्टर है क्योंकि ये मेरे एक्टर वैल्यों जो इस मार्कर की एक्टर लाइंग है इसकी होट लोज्ड है को में अली की डीडिक को कह सकता हूं कि इनकी डीनिक्क जो है ये अब जाना ये चाते हैं कि ये जो बो अयान नफान और रिदेंग ले रहे थे ये इनकी पास ये रिदिंग की हुआ इस होता क्या है कि आप जिस एंस्टुमिंट से भी मैरे लेते हैं आजे एज़ सब्सक्र क्या है कि मेरे पास यह इसको यूज करने लगते हैं तो इनके अंदर कोई होता है हो सकता है तो आप जब इसे मेजरमेंट लेते हो तो वह जो इसके अंदर होता है वह आपके रीडिंग्स को आपके रिजल्स को क्या करता है तो हो सकता है है कि मेरमेंट लेते हुए इस एड़र को नेगलेक्ट कर रहा है या फिर उसका अपना कोई परस्नल भी हो सकता है ठीक है तो इसी दे हमने कहा कि यह जो दो रिडिंग्स जो है कि यह जो है यह हमारे पास एक रेक विद्व है है मारे एकरेट का है क्लोस है यह हम आरे पास जो से परने कहते हैं कि यह किस चीज की बात हो रहे कि सी की मैंने तोरे है कि आप की जो मैड वेलियो है वह हमारे एक्शल वेलियो की कि व्लोज है तर दर देनिस एक्कुरिशी को कि सूट्री लेंक्स सब्सक्राइब कर दिश है कि क्या मतलब है कि वह एंप्रूब होती है हमारी MADI MAKE YAMUnormほ जीतने जाधा significant digits होते है Bye. More the significant digits and the mannered value more will be the result inaccurate clear, less will be the significant digits and now our mode value less will be the result accurate یعنी के असरान लब्स हो में अगर में न कर है तो accuracy जो है वो इस डिरेक्न पॉजिशन तो accuracy इस डिरेक्न पॉजिशन तो significant figures significant digits next one significant digits हमारे measure value में जितने जादा significant digits होगता है accuracy जो है हमारे पास हमारे जो होता है हुपने जादा accurate होता है तब बात कहते है तुम्हें पेसिजिशन पेसिजिशन क्या है एस आप हूँ what resolution are limits what resolution are limits the quantity is where यह कहता है कि तुमने जिस अब्जेक्ट की मेर्मेंट लिए है उस अब्जेक्ट की जिस instrument से मैं ली है उस instrument की अपने depth क्या थी वह instrument किस resolution तक result दे सकता है कितनी depth तक result दे सकता है कोई instrument कितने depth तक या कितने resolution तक result देता है उतना ही वह most precise result produce करेगा clear? यारी किसी instrument की जितनी अच्छी resolutions होगी या पहला आपके आपके सकते हो कि जितनी अच्छी limits होगी जितनी अच्छी range होगी किस range तक वह जितनी ज्यादा range तक जितनी ज्यादा limits तक जो है वह result हमें देगा management दे सका वह उत्रा प्रिसाइज रिजर्ट को भी उस करें जैसा के फार एक्जम्पल मेरे पास है त्री डिफेंट एंस्टुमेंट्स मेटरूल स्क्रिव गेज एंड वादियर कैलिपर इस अगर देखा जाएं इन तीनों का लिस्ट कॉंटेक्ट दूसेशन वफ्तलिफ है जो मेटरूल है वह ज्यादा ज्यादा कहां तक एक चीज को मेजर कर सकता है डाट इस जीरो पांट वन सेंटिमीटर फिर हम वन डीसिमल प्लेस के मजाएं टू डीसिमल प्लेस को प्रैफर करते हैं इसका लिस्ट काउंट है जीरो पांट जीरो जीरो वन सेंटिमीटर यह आपके जो है तू डीसिमल प्लेसिस तक रिडिंग देता है तो आप देखो इन तीनों के अगर रिजलूशन यार लेमेंट्स देखें तो इसके लिमेटेशन जो है वह आपके पास वन डीसिमल प्लेस तक है इसके लिमेटेशन जो है यह आपकी टू डीसिमल प्लेस तक है और इसके लिमेटेशन जो है त्री डीसिमल प्लेस तक है तो आपके पास सबसे चीर रिजूशन एन तीनों में से किसकी है तो आप अगर ए बाठका किस जो के इसलिवाय में से इसंद जादा झीच है तो यह आपको आंदे को मिंटर दीन से बाठक थ Secondly इस कि cancellous गेज की जो रीजल्यूशन है या रेंच मेर करने की वह दोनों से उच्छी है तो इससे प्रिडियूशन वाले रीडिंग जो होगी मैयर्मेट जो होगी ज्यादा प्रिस साइज होगी इसलिया हमने लेकर रखा है यह बताता है कि इसलोशन लेमेंट तक आग वह मेर्मेंट न को किसी इंस्टुमेंट से ले सकते हैं तो वो जो आपके पास कम से कम मायर्मेंट है वो इसकी लिमिट है वो इसकी रेंज है फ्रोंट अगर उसे ज्यादा अपने कि कोशिश करते हैं किसी इंस्टुमेंट से तो वो आपको कभी भी प्रेसाइज डिजल्ट नहीं देगा यह दिनके अब आप इस प्रिम बीट से त्ली सी डीजिमल प्लेसिस तक जो है बोट कोशिस करते हैं तो यह आपको प्रेशाइज रिजल्स जो है नहीं देगा त्री डेसिमल टेसित की आपको प्रेशाइज रिजल्स दे सकता है क्योंकि इसकी लेमेट रुजिटिशन जो हम दूडेसिमल प्लेसित तक है ठीक है स्वाइब इसको मजीद आप समझने की कोशिश करते हैं ठीक है कि इन बातों का क्या मतलब है अ मैं असां मतलु में अब को यह बता दू कि होता है कि हमने पर अगर हमें किसी अबशक्त के बारे में उसके बारे में ज्यादा इंफरमेशन में तो इस प्रेसाइज रेजल्ट को शुक्र्स प्रेश्थ होगा आपास दुख लाग है कि यूच्य जो है इसके जो है इसकी जो है इसकी दो नीडल जी जाहिए यह है इसके गंटावाना लिडल्स और यह है हमारे पास इसके मिनट बोला प्लाग नंबर ए ए एंड प्लाग नंबर बी जंग यह दो जो हमारे पास इक पिला भी एसके मिन्ट यह क्या कर रहा है वह मारे पास जो और इंफर्मेशन दे रहा है वो क्या दे रहा है और प्लाक एक यह बता रहा है हमाने पास के प्लाक यह बता रहा है देखें इस वेकर टैम हो रहा है तू फिफ्टीन व्हार्स टू होस्त एंफिफ्टीन मीगवर风 क्लाक भी आपको टैमशन दे रहा है क्लाक ब्लॉट्टäter केुप्वर किऔर चैंट इस व्हीं की कि अप्लोश्य भूल यह बहा ह få लय एक उप ज्यादा इस ज्याद ऐसकी लिमिट जड़ है यह सेकंट तक आपको बता रहा है और मिनत तक बता रहा है तो क्लाक ए और बीमिस में कौन से जड़ा प्रिसाइज होगा more the information you get from the instrument more the limits of the instrument more the resolution of the instrument more will be the instrument give you precise result तो चुम्कि इसके resolutions, limits या least count इस वले कलाग से ज्यादा है यह seconds तर बताता है, यह minute तक बताता है तो इसलिए हमने लिख रखा है depend upon the least count of instrument more the least count of instrument more with the result precise So it give you the measurement in seconds and it give you the measurement in minutes यह कम से कम एक मिनर तक आपको the resolution and limits तक आपको reading दे सकता है या आपको seconds तर दे सकता है So आपकी जु यह reading से यह, that is more precise is compared to this reading Okay students अब इसको मजीद हम एक सरे, दो एक्जामपल्स के थूँ, हम समझेंगे ताके आपको मजीद जो है, वो अच्छा समझाया गया से तो इसको रख रखते हैं हमारे पास त्री डिफ्रेंट केसे हैं, ओके इसके बीच में आपके टार्गेट एरिया है आप क्लास में से तीन स्टुडेंट्स को आपने हैं, चुना, ठेके यह आपके पास A है, यह आपके पास B है, यह आपके पास C है और उनको हमने का, कि आप ऐसा कीजिए, कि आप निशाना बाजी कीजिए, और आप में जो है, इनको फिट करना है, जो तार्गेट एरिया है, सबसे पहले, तीन स्टुडेंट्स आइए, क्लास के आपने तीन तीन ग्रूप बनाएं, इस्टुडेंट्स को, A ग्रूप, B ग्रूप, C ग्रूप, A ग्रूप के जो स्टुड और स्टुडेंट्स हाँ, जो उन्होंने तीर बाजी की, ये थट है, ये पो का टार्गेट देलिया है, यहां उन्होंने इनिशाना बाजी करने, यहां उन्होंने देल को हईक्त करना हे, टार्गेट एरिया, कित बएक है है तिर स्टूरेंट्स की जो तीन तीन ग्रुप बनाएं गये हैं वह स्टुरेंट यह पर हीट करेंगे हैं हम में देखा जो पहले स्टुरेंट्स नहीं हिट किया गिंथ उनके निशाने जो है देखें देंगे तो इस तार्गेट लिए एक कहीं दूर दूर पाई जा रहे थे एक ने यहां मारा दूसरे ने यहां मारा तो लगभग उनके जो तीन थे निशाने जो थे वह अपने टार्गेट एड़ा से इन प्लेसेज पर लगे आई आप चलते हैं ग्रूप बी के पास दिखते हैं कि उन तीन स्टुएंट में एंट टार्गेट एड़िया पर कैसे निशाना प्राजिक की जब यहां हमने दिखा तो हमें पता चला कि इ प्रिट थे कंप्लीट टार्गेट एड़िया पर इन्होंने मारे यह आप समझे के तीन बाजी में बहुत अच्छे थे और इनके टार्गेट एड़िया पर सारे निशाने लागें से मिलाली आप ग्रूप सी को जब देखा गया तो यहां हमने देखा कि इनके निशाने तोटी सीपेंस में आ रहें कुछ ऐसे करके तो हमने तीनों के रिज़र्ट को अब्टेंड गिया तो स्वेंट ज़रा डिफिनिशन जैन में रखिए गया यह आपकी एक्षण वैलियो इसको समझे आपकी क्या है आपकी एक्षण वैलियो और यह ती लग स्वेंटा रहेना यह आपके क्या है मैं अलगिफने अब देखना यह है कि आपकी मजल्ग जय कोज करें सबसें वाग्य लेंद से impacted नहीं के और सकेड़ करिफिथ अगर में आपक्स Squash इस्क्रिश्रे से बहुत दूर है। तो पर आपका रिजल प्रेशाइस भी नहीं है। क्योंकि फेसर प्रेशाइस और ने के लिए एक दुसरे के पास पास होती अ यह निम्हाम और भीर सिस्क्राइविन हैं तो हमें कणा देखना होता कि उस मुला वाल्योस क्थारीड कंसे आधा करेंर कॉइब सबमाव भाइलियो इसक्राह्यु तो इसक्राइब सोरी वियरन पットर्परिक na camea दो तुजल्दowned बोलत देलो कि तोantes एक्जांपल उठाएंगे तो फिर आपको बैटर समझ जाएगा एक्षब यहां पर आपका तार्गेट एडिया है जो तीर लागद है आपकी यहां की मेर्ड वैल्यों है देख सकते हो आपकी मेर्ड वैल्यों से कितनी दूर है आप यह कह सकते हो ना तो आपका रिजाब पुसाईश है न न तो आपका रिजाब एक्षब एक एकुरीट है क्योंकि ना तो यह तीर एक दूसरे के करीब है ना तो इन परsystem Inc DAVID ऐसे तेका ना इनके आपस में लोजने से नाइट असे नाइए लोग वहां एक है सकते हैं कि नाट परेट नाट प्रेसाइब नाट एक उरेच ए नाट इक उरेच नाट प्रेसाइब अगर बी को देखा जाए तो आपके टार्गेट एरिया में जितना तीर लगे सब कंप्लेट लिए अच्छा तीर वास्ट है और उन्हें दर्गेट एरिया में मारे तो आपकी वैल्यूस एक तो आपस से भी क्लोस है यह पास पास लगें उसने भी नंबर नुम्बर दो इस तार्यट एंगे एक तो आपके बहुत करीब है एक डूब तो डूब है यह प्लश ने जूब एक तो दो आपके निए प्लस ने करीम कि उसले के बहुत पास पास इस लिए क्या है प्रेसाई भी है तो जो बीए परए स्टुणिंस का ग्रूप था ये तो प्रेसाइज दिए रहे हैं प्रेसाइज प्लस एको रेज अब इनकी बार करते हैं स्टुणिंस अगर आप ग्रूप सी के स्टुणिंट देखें ये सब्सक्राइज ने कब्जोब थे जब उन्हें हिटर की तो हुआ कुछ यूँ कि इनके जो चार तीरा है वो एक खुद एक दुस्तर के तो करिंग थे सट आफ क्लोजनिस मिला हमें जब हमने चारों मैंड वै मुदर आप लार रिजाज आप अब इसे पूर्डीज आला या जोगा एक और देखें को यह लेट नहीं ओगा वगा वडट प्रेसाइज oh सब्सक्राइब एक दूसरे के पास लगे लोज तो हम यह कह सकते हैं कि यह रिजर प्रेसाइज तो है बट एकुरेट देगे स्वामिय कह सकते हैं प्रेसाइज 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 बट नाट एकुरेट बट नाट एकुरेट एकुरेट यह थी आपकी हुए एक्जांपल जो शायद आपको समझ आ गया होगा कि एकुरेशन एंप्रिक सीशन जो है वो कैसे जो है वह इंट-ईश्रे से लिख जाते हैं अब जो इसक्ट इससे आपको और भी कुछ यह बिले जिल्ट एकुरेट ओता है वह यह और जो रिजल्ट प्रेसाइज होता है ज़रुरे प्र आपकी surrounding हम लिए प्रेसाइज तो है नहीं है तो कभी भी आपने इसा नहीं कहना कि आपके पास दिय यह जाए अगर कोई आपके पास प्रेसाइज मेर्मेंट आगी इसी इंस्टुमेंट से ले रिडिंग लेने के बाल तो इसका कत्या नहीं मतलब नहीं है कि वह मैंने के बाल आपको यह क्यों क्लूजन मिलता है एक को दो दूशन पर डिपन ही निकरते देर एंट डिपनेंट to each other कि कभी भी दूसरे पाइब नहीं करते यह एंटर लिंक नहीं करते एक दूसरे से यह चेट है तो रिजल्ट जो एकुरेट है यहां आपको पता चला कि जो रिजल्ट जो है यह जो एकुरेट है अगर मैं तीन से चार वेल्यूज मजीद लेड़ों जो के नेक्स एक्जां कि लिए एक्जां वेल्यूज के कितनी लोजे में सफ यह देखूंगा उनका जो सब्सक्राइब नहीं चार वेल्यूज का वह आपस में कितनी लोज आपको रिजल्ट पर पेरामीटर है यह वह आपके इकुरिशी से इंडेपेंडनेंट है यह किसी और चीज़ से आती है ए अधरतर को में कि आज गया एक ओर इस Bulड़ क्या शकता है क्योंके अज़े मुट है क्योंक्ता रीपम। मैं कि आज सकता है haha आपके पास लेंग थाई है तो आपको फॉस्तिव एर्ड को इन्स कर दो आपकी मजीद इंप्रूब हो जाएगी तो आपके पास इन्स्टुमेंट के अंगर जो एर्र आते हैं उनको खत्म किया जा सकते हैं कि सिस्ट्माटिक होते हैं आप बार बार एक रिज्ट करते हो लेक लुडेर, प्रिसीजिन जो है न बें जर्षु है, आपके इंस्ट्मेंट से हैने वाले प्रेसाइज हो सकते हैं एक रिशो से जब वो बोलुज्ड होते हैं या फिर जब एक रिशियर्ट की जो रिचलूशन है या इसे रिमेच्ट से दूसरे के चलोज्ड होती है अच्छी बहुत है जैसा कि मैं तीनों की बात करो तो में पास यह जो प्रीटिमेटर ने वाला रिजल्ट है एक इसी प्रेसाइज इस्टुमेंट से लिया गया यह जाल में प्रिसाइज नजर आ रहा है क्योंकि ज़्विक जादा इंफरमेशन देरा इस वैल्यू के बारे में तो मोर बीदा बिशन प्रेस्ट आई इस्टों थीप लास्ट एइशंपल लेते हैं और इस अट्रेशन को फाइंद एक छेयर देते हैं कि अब की बार मैं सकते हैं कि हम एक एक टार एक स्टेंडर और अब करते हैं पर देते हैं आप ऐसा करें आप इसकी मेरमें देखाएं पर हम चेक करेंगे जो मेरमें आप प्रिसाइस रिजल्ट है या फिर एकुलेट रिजल्ट है हमें इस चीज को स्टोंट्स देखने हैं एक राद है अब इसकी आप यह वेले जो है आप चार स्क्रिव गेजिस दिये लिए उनको सब्सक्रिया या कोई भी इंस्टुमेंट आप में इसन कर सकते हैं या फिर वान एक अब लाड़ की हैं जो है आप यह मैंड करके दें ठीक है तो चार्स टुडिंस आइं उन्चार्स टुडिंट आपने जो मैं है लिए ठीक है वह कुछ दूट थी और हमें जो इस स्टुरेंडर का अपना वाले जो है वह मैं पता था ठीक है इसकी एक्टन वेल्व है वो स्टूर्स किया कि आपके पास 9.5 संटिमीटर आ रहे हैं तो मैंने पास चार स्टुरेंट्स है ए बी सी दी चार स्टुरेंट्स की दिन्स को जब मैंने देखा तो फर्स्टुरेंट्स की दिन्स मेरे पास कुछ हमें इस एक्टन वेल्यू के कुछ ऐसी फी होगी के 8.5 संटिमीटर, 8.4 संटिमीटर, 3 संटिमीटर, 8.4 संटिमीटर, 8.4 संटिमीटर, यह वाले जाएं से मेरे जो स्टुरेंट्स भी थे, उनकी जो है वो फर्स्ट की बिल्कुल, एक्टन वेल्यू के करीब आगी, इस एक्टन की 9.4 संटिमीटर, 3 की भी एक्टन वेल्यू आगी, इनकी 9.6 संटिमीटर आगी, से मेरे जो सी स्टुरेंग्स का, उनकी जो वैल्यू हैं, और 10.5 संटिमीटर, 11.5 संटिमीटर, 8.5 संटिमीटर, 8.9 संटिमीटर, जो 10 स्टुरेंग्स रस्पूरेंट्स, उसका क्या हुआ? इसको जब हमने देखा, तो उसने हमें रिजल्ट किया, इस 9.5 संटिमीटर, 9.8 संटिमीटर, 9.6 संटिमीटर, 9.5 संटिमीटर, 9.5 संटिमीटर. तो स्टुइंस पता चेला के प्रिसीजन में हम यह देखते हैं कि जो मेरे डायू आई हैं। उनके अपस में कितनी क्लोजनेस है? टिक है। हम सबसे पहले यह देखते हैं और दूसरा हम यह देखते हैं कि हमें कोई मैं कितने जोलूशन कितने लिमेंट तक जो है वो जिए रहे हैं तो हमने जब एक वो देखा आप देख सकते हैं चारों पी चारों एक दुछने के लोज एक सेट आफ बना रहे हैं एक पैंट फैंट फॉर एक पैंट फॉर तो आप देख सकते हैं अपस में बहुत फ्लोज हैं अगर हम इसको अपकेर करें अपने एक्शल वैडियों से जो कि 9.5 सिंटिमीटर है तो आप देख सकते हो यह ब चार है नहीं हो सकती हो और दiquement करेंट है प्रेशायज हो सकती है और देख सैसरे हो फेंट और संसाइस अपिंप खुरेज थैन आई एस वाल्यू की तरफ चलते हैं, तो अगर इन वाल्यू को तुम देखो, अगर हम चुटी करें, तो पता चला के यह वाल्यू तो अगर लेंग के भी ख्लोज रहें, और आपस में इनकी ख्लोज रहें, तो मैं क्या कहूंगा, यह वाल्यू के यह वह प्रेसाइज रहा है और ऐकुरेट रहा है। तो मैं क्या काउँगा, यह जो बी शुट्म था इसके जो रहा है, वह प्रेसाइज भी है, और आपकुरेट रहा है। कि दोनों ही आ जो है वो कि प्लामेटर इस फुल्फिल करते हैं अगर आप सुनेंट सी की बात करें तो आप देखो सुनेंट सी का जो आने वाला रिजल्ट है वह तो स्केचर्ट है सुनें टोटली स्केचर्ट है पहले 10.5 है दूसरी दफ़ा 11.55 तीसरी दफ़ा 8.55 चौतरी दफ़ा 8.99 तुर स्कैर्चर्ट होती है तो ना तो न का सैटक भो में बनता है ना तो एकक्ट फंड हें और पर हिस प्रेसंट अक्लोस निए तो नीं ना ना तो प्रेसाइज है ना फिर एकुरेट है तान ये कैसे सकते हैं नाट एकुरेट नाट एकुरेट प्लस नाट प्रेसाइज यह दोनों नहीं है इस तो देखा जाए तो दी में आप देखो देने आपके पास बंस अगें 9.5, 9.8, 9.6, 9.5 ये वैडिश भी जो है आपको एक एक एकुरेट और किरसाइज देनी तूकर आपके सामने ही क्लोज भी है और इसके साथ-साथ एक्ट्टल वैल्यू की भी मुझे क्लोज भी है कि आपके पास जो 9.5 सिंटिमीटर की एक्ट्टल वैल्यू है उसके साथ से मुझे एक्ट्लोज निस मिल रही है तो ये वी आपकी पास प्रिसाइज है प्लास इंगोरेट है सो स्वेंग स्कूलिजन का निकला कि एक्ट्टी एंड प्रेसी जो है बोत अंडेपेंडेंट आप टू इच अदर जो रिजल्ट प्रेसाइज हो सकता है जरूरी नहीं है कि इस इस्ट्रुमेंट से वह लिया गया वो अप्रेट भी हो सकता है डिपैं यह करता है को इंस्ट्रुमेंट कितना गूरेट देता है संप्टां डोपर साथ बहुत अच्छे क्वाल्टी के दिश्व में ने आक्शाइजी कैसी ज decision जितने जादा सिग्नेटिकेंट डिजेट्स होते हैं रिटिंग के अंदर उत्री ज्यादा जो है आपके पास रिजाद एकुरेट समझा जाता है तुसरी एकुरीशी जो कम आ रहे होते हैं इस इंस्टुमेंट से वह एर जो है उसके लिए रिस्टुमेंट में वह एर लोगा तो फिर ही उसके अंदर से फ्ट्राइश जो है उसके इस तो है दूर हो यदेगार उसको कनकी यह सकता सकता उसका उक्रूफ किया सकता बिकार आप रिमूँव खराया आपके डिसल्ट भंग टीबैंड गया तेट्ट मेंड करती हैं इस इन better instrument more with the result more precise hope so students you enjoy this lecture ever get a knowledge from that lecture or of again me ra lecture interesting laga comment box me rataheyega milte hai Dimension me thank you enjoy conception physics lecture thank you झाल झाल